हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Sneha's Green Fairies और आज है इलेवेंथ नवंबर और टेम्परेचर है 19 डिग्री सेल्सियस। आज मैं आपसे किसी पौधे के बारे में नहीं बल्कि एक नेचुरल फर्टिलाइज़र के बारे में बात करने आई हूँ। इसमें एनपीके यानी कि नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम प्रचुर मात्रा में होते हैं। साथ ही टैनिक एसिड भी होता है। टैनिक एसिड प्लांट्स की ग्रोथ में हेल्प करता है, साथ ही प्लांट को बैक्टीरिया और फंगस से भी बचाता है। विंटर में आप अपने फ्लावरिंग प्लांट्स को ज़रूर से ज़रूर ये फर्टिलाइज़र दें। मैं बात कर रही हूँ टी लीफ फर्टिलाइज़र की, जो इस वक्त आप मेरे सामने देख रहे हैं Tea Leaf Mulching के रूप में। ये एक नेचुरल पेस्ट रिपेलेंट का काम करता है। इससे सॉइल की ड्रेनेज इंप्रूव होती है, साथ ही Tea Leaf Mulching करने से जंगली घास नहीं होती, प्लांट्स को कंप्लीट न्यूट्रिशन मिलता है। अगर आप इसे मल्चिंग करके डालेंगे तो वहाँ पे घास नहीं उगती। ये सॉइल की वाटर होल्डिंग कैपेसिटी को भी बढ़ाती है। ये अर्थवॉर्म्स के लिए फ़ायदेमंद है, जो कि हमारे प्लांट्स को बेनिफिट्स पहुंचाते हैं। अर्थवॉर्म सॉइल की फर्टिलिटी को बढ़ाते हैं। प्लांट्स को एनपीके मिलने से उनकी ग्रोथ काफ़ी तेज़ी से होती है। साथ ही सॉइल एसिडिक होने से फूल ज़्यादा संख्या में आते हैं और उनका साइज़ भी बड़ा होता है। तो अब जो मैं आपको बताने जा रही हूँ वो आप ध्यान से सुने कि हम तीन तरीके से चाय पत्ती को यूज़ कर सकते हैं। वो तीन विधि मैं आपको बताने जा रही हूँ। सबसे पहला है चाय पत्ती का पानी। आप चाय पत्ती को 24 आवर्स पानी में भिगो दें और फिर उसके बाद उसको छान करके अपने प्लांट्स को आप दें। चाय पत्ती को आप उबाल के भी दे सकते हैं, बट उबले चाय पत्ती को थोड़ा सा पानी डालकर आप डाइल्यूट कर लें। दोनों ही फ़ायदेमंद हैं। चाय पत्ती की खाद बनाकर, ये दूसरा प्रोसेस है हमारा। कंपोस्ट बनाने की प्रक्रिया में यूज्ड टी लीफ को धोकर सुखाकर डालने से कंपोस्टिंग फास्ट हो जाती है और खाद ज़्यादा पावरफुल होती है। इसमें एनपीके की प्रचुर मात्रा हो गई। दो विधि हमने हम लोग जान गए, चाय पत्ती का पानी और एक खाद बनाकर, और तीसरा होता है मल्चिंग। आप सॉइल की गुड़ाई करके चाय पत्ती को मल्चिंग करके भी दे सकते हैं। इससे एनपीके तो मिलता ही है, साथ ही साथ सॉइल की ड्रेनेज और वाटर होल्डिंग कैपेसिटी भी इंक्रीज़ होती है और घास भी नहीं उगती। आप अपने विंटर फ्लावरिंग प्लांट्स जैसे कि गेंदा, पिटूनिया, इन सबको आप ज़रूर से ज़रूर दें इस फर्टिलाइज़र को। आपके प्लांट्स जो हैं वो हेल्दी होंगे, साथ ही साथ उसमें ज़्यादा फूल आएँगे ज़्यादा संख्या में। तो एनपीके हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है और चाय पत्ती एक नेचुरल फर्टिलाइज़र है। तो ये थी मेरी जानकारी चाय पत्ती के बारे में। मेरी जानकारी अगर आपको अच्छी लगी तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.